चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें और पाइए एजुकेशन वीडियोस डेली फ्री।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। पहले तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आज हमारा daily one topic by AK का परिवार दस हज़ार लोग इसके साथ जुड़ गए हैं, या कह सकते हैं दस हज़ार का परिवार हो गया है। ये मेरी नहीं, ये आप सभी की मेहनत है और मैं अच्छे से अच्छा आपको देने की कोशिश करता हूँ और आगे भी करता रहूँगा। और आज एक बात और बता दूँ मैं आपको, देखिए पीडीएफ का जो आपका मसला है ना, मैं उसको मिटा दूंगा कुछ ही दिन में। तो पीडीएफ देखिए साठ बासठ जितने भी अपने चैप्टर्स हो गए हैं, इनका एक साथ डालना मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, पाँच या चार पाँच चार पाँच चैप्टर करके एक एक बार आपको पीडीएफ डाल दूंगा और पीडीएफ मिलेगी आपको टेलीग्राम पे, ठीक है। तो टेलीग्राम वाला वही बात है कि या तो मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, अदरवाइज़ आप क्या करेंगे, टेलीग्राम एप्लीकेशन के अंदर daily one topic by AK search करना और उस चैनल को ज्वाइन कर लेना। वहाँ पे आपको पीडीएफ और चैनल से संबंधित सूचनाएं समय-समय पर प्राप्त होती रहेंगी। तो विश्वास करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद और आपका विश्वास बनाए रखने की मैं पूरी कोशिश करूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का राजनीति विज्ञान का कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आपके लिए लेके आया हूँ वन लाइनर के रूप में। देखिए दो सौ पच्चीस तक प्रश्न हो गए थे हमारे, आज हम बात करेंगे दो सौ छब्बीस से, ये पार्ट बारहवां है। प्रश्न नंबर दो सौ छब्बीस देखिए, राजनीति विज्ञान, राजनीति विज्ञान एवं कला दोनों है, यह किसने कहा? लासवेल ने, ठीक है। लासवेल ने माना कि राजनीति विज्ञान भी है और कला भी है। दो सौ सत्ताईस नहीं बोलूंगा, सत्ताईस बोलूंगा। किसने इस बात पर बल दिया कि राजनीति का अध्ययन तथ्यों पर आधारित होना चाहिए? लॉर्ड ब्राइस ने इस बात पर बल दिया कि राजनीति का अध्ययन तथ्यों पर आधारित होना चाहिए। अट्ठाईस, संपूर्ण राजनीति विज्ञान का सर्वाधिक तर्क संगत विभाजन कौन सा है? तो संपूर्ण राजनीति विज्ञान के सर्वाधिक तर्कसंगत विभाजन की हम बात करें ना, तो परंपरागत और आधुनिक राजनीति विज्ञान है, ठीक है। ये परंपरागत और आधुनिक राजनीति विज्ञान का जो विभाजन है ना, ये तर्कसंगत विभाजन है। उनतीस देखिए, उनतीसवां, डेविड ईस्टन ने व्यवहारवाद के कितने आधार बताए? तो आठ, आप लोगों को अच्छे से पता है। नेक्स्ट देखिए तीसवां, द प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट पुस्तक किसकी है? आर्थर बेंटले की। The process, process of government. राजनीतिक गतिविधि में मनुष्य एक सीमाहीन एवं अगाध समुद्र में नाव खेता है या चलाता है, जिसमें ना कोई बंदरगाह है, न लंगर डालने की स्थिति, ना ही गंतव्य होता है, और समुद्र मित्र और शत्रु दोनों हो सकता है। यह कथन किसका है? माइकल ऑक्शॉट का। तो माइकल ऑक्शॉट ने राजनीतिक गतिविधि को एक सीमाहीन एवं अगाध समुद्र में नाव चलाने जैसा बताया है, जिसमें ना तो कोई बंदरगाह है, और ना ही लंगर डालने की स्थिति है, स्टे करने की स्थिति है, और ना ही कोई गंतव्य होता है, अपना स्थान निश्चित होता है। इसमें समुद्र आपका मित्र भी हो सकता है और शत्रु भी हो सकता है। तो यह कथन है माइकल ऑक्शट का। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस, परंपरागत राजनीति विज्ञान का क्षेत्र कैसा है? सीमित है जी और संकुचित भी है। तो सीमित और संकुचित कौन से का है? परंपरागत राजनीति विज्ञान का। तैतीसवां, राजनीति शास्त्र के अध्ययन का प्राचीनतम उपागम कौन सा है? दार्शनिक उपागम। राजनीतिक शास्त्र के अध्ययन का प्राचीनतम उपागम कौन सा है? दार्शनिक उपागम। चौंतीस, किसने राज्य के कार्य के संबंध में बाधाओं को बाधित करना बताया? ग्रीन। ठीक है, बाधाओं को बाधित करना। पैंतीसवां, राज्य को एक उच्च नैतिक संस्था किसने माना? रूसो, कांट और हीगल ने। राज्य को एक उच्च नैतिक संस्था बताया रूसो ने, कांट ने और हीगल ने। तो प्रश्न 35 तक यहाँ पे कंप्लीट हुए, मतलब 235 तक। वीडियो को लाइक कर दीजिए, आज तो खुशी का दिन है। छत्तीसवां देखिए, राज्यों को, राज्य को बनावटी संस्था कौन मानता है? हॉब्स। हॉब्स कहता है कि राज्य एक बनावटी संस्था है। 38, सब कुछ राज्य के भीतर है, राज्य के बाहर कुछ भी नहीं, राज्य के विरुद्ध कुछ भी नहीं। यह कथन है मुसोलिनी का, मतलब राज्य के ही साथ है सब कुछ, राज्य के ही अंदर है, राज्य से बाहर कुछ भी नहीं है और राज्य के विरुद्ध भी कुछ नहीं है, यह मुसोलिनी का कथन है। नेक्स्ट देखिए 39, वह शासक उत्तम है जो कम से कम शासन करे, यह फ्रीमैन का कथन है। ठीक है, शासन ऐसा उत्तम है जो कम से कम शासन करे। चालीसवां, राज्य को पुल्लिंग व चर्च को स्त्रीलिंग किसने माना? ब्लंशली ने। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। राज्य को पुल्लिंग और चर्च को स्त्रीलिंग किसने माना? ब्लंशली ने। 41, राज्य की तुलना जेलीफिश या छत्रिक से किसने की? हर्बर्ट स्पेंसर ने। तो पूछा जा सकता है कि हर्बर्ट स्पेंसर ने राज्य की तुलना किससे की है, तो आंसर दे सकते हैं हम जेलीफिश या हिंदी में छत्रिक। नेक्स्ट देखिए बयालीसवां, समाजवाद एक ऐसा टोप है जिसकी आकृति इसलिए खराब हो गई क्योंकि हर कोई उसे धारण कर लेता है या पहनता है। यह कथन है सी ई एम जोड़ का। ठीक है, समाजवाद एक ऐसा टोप है जिसकी आकृति इसलिए खराब हो गई है उसको कोई भी धारण कर लेता है, ये सी ई एम जोड़ का कथन है। सभी प्रकार की संपत्ति चोरी है या संपत्ति चोरी है, ये किसका कथन है? प्रूंदो का। द मॉडर्न स्टेट पुस्तक के लेखक है मैकाइवर। पैंतालीसवां, राज्य विधि का शिशु व जनक दोनों है, ये भी मैकाइवर का कथन है। 45 तक कंप्लीट हो गए यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए 46, आधुनिक राज्य को माना जाता है लोक कल्याणकारी राज्य। यहाँ पे थोड़ी सी तस्वीर ब्लर है लेकिन फिर भी आपको समझ में आ जाएगी। एक समाजवादी राज्य बल देता है आर्थिक समानता पर, आर्थिक समानता पर समाजवादी राज्य बल देता है। राज्य के अंग कितने हैं? चार हैं जी, जनसंख्या, क्षेत्र, सरकार और संप्रभुता।
सत्ता से क्या तात्पर्य है? शक्ति प्लस सत्ता, शक्ति प्लस सत्ता। इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा कमेंट्स में डालूंगा सही करके, शायद ये कोई गड़बड़ है या फिर ठीक है। 250वां देखिए, नकारात्मक स्वतंत्रता का अर्थ क्या होता है? बंधनों से अभाव। ठीक है, तो नकारात्मक स्वतंत्रता होती है बंधनों से अभाव, सकारात्मक स्वतंत्रता होती है जिसमें बंधन होते हैं। ठीक है, तो वी-, ये वीडियो नोट आपको कैसा लगा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। और हाँ, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आप एक हो, एक व्यक्ति कम से कम 10 जनों को शेयर करना चाहिए, तब जाके ये ज़रूरतमंदों तक चीज़ें पहुंच पाएंगी। तो वीडियो नोट देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। 49 क्वेश्चन में आप भी कमेंट्स करिएगा और मैं भी इसका कुछ कमेंट्स में आपको जवाब देता हूँ।